आपका स्वागत है श्यम जोन में और आज मैं आपको नर्फ गुन के बारे में बताऊंगा पर वो है नहीं नर्फ गुन डुप्लिकेट है ज़रूर और मतलब सही चलती है एकदम मशीन गुन है इलेक्टरिसीटी वाली है मतलब तीन सन डालने पड़ते है लेजर लाइड है और आपको चलेगी भी चलो तो अके का जोन कंटिति है यह मेरी नहीं गुझ अनर्फ की डुप्लिकेट पर अच्छी है तो चलो खोल के देखते है इस गन को चलो खोल के देखते है इस गन को कैसी है यह गुझ यह आप देख सकते हो इसके साथ ही आपको मिला यह पीचिह लगाने का चायद इसका लगता है यह कुछ है यह लगाने का., और यह आपके साथ मिल जाते है, निशाना लगाने का, इसको आपके साथ लगा के, ऐसे उपर नीचे भी कर सकते हो, यह देख सकते हो आप उपर नीचे कर सकते हो और यह तीसी चीज़ है यह लाइट लेजर लाइट इसको इसमें आपको यहां पर काज़ यहां पर काज़ होएगा उसको निकाल देना और यहां पर इसको ऐसे ओन कर देना यह आप देख सकते है लेजर लाइट यह काफी आपने गेमों में देखाएगा कि कॉम्बैक जैसे गेमों में लेजर लाइट का यह देखिए लेजर लाइट और यह काफी अच्छी है ठीक यह मतलब और यह तीसी चीजा आपको साल जो अखे लगा होता है अब कहा नहीं सकते हैं पर दिखने में हैसा ही तो और यह हैं हमारी गुल यद काफिए अच्छी गरना इसको पर लिख है कुछ मैं डिस्टैंस चेल्डरन फेवरेट उती है चेल्रेंस की और लिखा है एस गंख वलट गंड ओंग वह लिखा बापिस और यहां पर आपको अटो शिफ्ट भी मिल जाता है यह जैसे कि आप यह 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 खोलेंगे इसको पेज से जब आप खोलोगे इसको ऐसे तो इसमें तीन सेल डालने पड़ेंगे आपको और यहां से आपका यह देखिए आपको दिख सकता है और आफ तो आपको यहां पे आउन कर देना है ऐसे इसका इंजन चालू हो जाएगा देख सकते हैं आप कितना पावरफुल इ यह था ही सके पीछे लगने का ऐसे लगेंगेगाई है क्यासे लगता है कि देख सकते हैं कि लग चुका और यह काफी अच्छी लग रहे है लằng डिसी ग्न और यह आपका है सेलेंसर यहां पे लगेगा भी आपको लगा के दिखाते हैं कि जस्टा मिनट कि और कि यह से लगेगा कि यह देखो यह लग चुका है सलंसर और यह आप देख सकते हो कितनी बड़ी गन बन चुकी है चोटी सी गन आप मोडिफाय कर सकते इतनी बड़ी गन में बहुत अच्छी है बहुत बड़िया गन है और यहां पर आपके लेजर लाइट भी लख जाएगी पर मैं चाहूंगा कि इसको छोटी रखे ज्यादा बड़ी ना करें चलो इनी कर दो गया है और यह यह इनकी दो तरह की डार्ट मिलते एक तो यह दो चिपकने वाली है ऐसे चिपकूगम ऐसे चिपक जाती है और एक यह है यह आपकी ओरिजिनल डाट जो मतलब लगती है यह आगे थोड़ा प्लास्टिक से हो और हो रहा है यह लगती है तो यह ठीक है पर किसी की आख वाख में मारनी ने चाहिए दिक्कत आती है और यह इसके अंदर चलो हम अब गोलिया डालते है कि यह से डालनी पड़ेगी गोली यह देख सकते आप और फिर ऐसे गुमाना है आपको यह ऐसे करके ऐसे आप डालोगे फिर और यह से और यह से और यह ऐसे फिर इसे इसमें छे गोलिया एक साथ आप डाल सकते हो मशीन गन एक दम और आपको यह लगाने निशाना वाला तो आप यह लगा सकते हैं ऐसे ऐसे आप लगा भी सकते हो लगाने इसको खोलके यहां पर आप देख सकते हो लगाने का हैं लह लग चुका है और यह निशाना तयार पर अपरी लेजर लाइट लगानी है तो आपको यहां से ऐसे करके और फिर लेजर लाइट लेनी है और इसका ऐसे लगा देना है दख सकते हैं कि आप लेजर लाइट लेख चुकी है और यह भी तयार होगी है हमारी गन अच्छे से और अब इसको मैं आपको फायर करके भी तिखाऊंगा वैसे इसके साथ यह हमको टैन मिल जाती चिपकने वाली गोली और यह हमारी डार्ट यह हमको टैन मिल जाजाए तो ट कैसे जाती है सब्सक्राइब कर देख सकते हैं आप लाइट आड़ी इसमें छे गोली फायर हो चुकी है और आपको ऐसे बंद कर देना है आपको और गोरी चला के दिखातों मैं पहले इसको अंदर डालना पड़ेगा ऐसे फिर इसे फिर हम यहां से आप निकाल भी सकते हैं कर देखा है बहुत गणों में कि यहां पर उनका बहुत ऐसे पीछे करने वारा फिर अगासे आप बहुत दबावगे बटन तो ऐसे वो फिर आगे जाती है पर इसमें इसमें क्विक शिफ्ट है तो यह ज्यादा अच्छी गरना है तो इसको ऐसे आप दे सकते हैं कितनी ज्यादा पार कुल है चलो श्य गोल यह खत्म होगी और आपको यह मैंने जहां से खरीदी है यह उस मार्केट को नाम है चांदनी चोक और चांदनी चोक में वैसे साथ तर अच्छे ती गने मिल जाती है आपको तो मेरे को यह पसंद आई यह थी करीब नोस नोसो पचास की दी हां नुस्ट नाइन हंडर फिफ्टी की आपको यह गन मिल जाती है अच्छी है काफी मैं तो कहता हूं कि नर्फ गन बहुत महांगी मिलेगी अगर कोई मतलब जिसके पास अगर कोई ले ना चाहता है नर्फ गन है इसके साथ में मिल जाती है बहुत अच्छी गन बहुत बड़ी अगन मैं तो चाहूंगा कि आप नर्फ गन अगर नहीं ले पा रहे हैं तो यह ले लीजिए यह आपको 950 रुपे की मिलेगी और जहां तक नर्फ गन की बात है ऐसी नर्फ गन आपको 3000 से 4000 तक की मिलेगी म प्लीज चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और गन्टे का बटन दबा दें जिससे कि आपको मेरी जोन से भी में वीडियो डालूंगा वह आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा थैंक यू फॉर वाचिंग झाल झाल